नमस्कार दोस्तों, जैसा कि अभी दुनिया कोरोना की महामारी से पूरी तरह उबर भी नहीं पाई थी, विश्व भर के लिए अब एक नई चुनौती सामने आ गई है। आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं monkeypox नामक एक वायरस के बारे में, जिसने अफ्रीका में जानलेवा तबाही मचाने के बाद अब एशिया में भी अपने पैर पसारना शुरू कर दिया है। बता दें कि monkeypox वायरस एक दुर्लभ लेकिन खतरनाक संक्रमण है, जो पिछले कुछ समय से दुनिया भर में चिंता का विषय बना हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस साल अफ्रीका में monkeypox वायरस के चौदह हज़ार से ज़्यादा मामले रिपोर्ट किए गए हैं, जबकि इन मामलों में से पाँच सौ चौबीस मरीजों की मौत monkeypox वायरस के चलते हुई है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक अब यह वायरस विशेष रूप से उन क्षेत्रों में फैल रहा है जहां इसका पहले कभी नामो निशान भी नहीं था। जिसके बाद हमारे लिए गौर करने वाली बात है कि इस वायरस से संक्रमण का ताज़ा मामला हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान से आया है, जिसे लेकर पाकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी पुष्टि किया है। बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस बीमारी को लेकर ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है, जबकि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे ग्रेड डी इमरजेंसी के रूप में वर्गीकृत किया है, जिसका स्पष्ट रूप से मतलब है कि इस बीमारी पर तत्काल रूप से ध्यान देने और सावधानी बरतने की जरूरत है। और जैसा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बीमारी को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दिया है, ऐसे में वही हम इस बीमारी के लक्षण, कारण और इस बीमारी से बचाव के विषय में जानते हैं। तो अब सबसे पहले हम बात करते हैं monkeypox वायरस के बारे में, जो कि एक जूनोटिक वायरस है। वहीं अब अगर आपको जूनोटिक वायरस का मतलब नहीं पता तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जूनोटिक वायरस वे वायरस होते हैं जो जानवरों से इंसानों में फैलते हैं। बता दें कि यह वायरस पहली बार वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में बंदरों में पाया गया था, जिसके चलते इसका नाम monkeypox रखा गया। मगर प्राप्त जानकारी के मुताबिक यह वायरस मुख्य रूप से चूहे, गिलहरी और अन्य कुछ जानवरों से फैलता है। आपको बता दें कि monkeypox वायरस एक ऐसा वायरस है जिसमें स्किन पर दर्दनाक फोड़े हो जाते हैं। इसके अलावा संक्रमित व्यक्ति को बुखार, सिर दर्द और शरीर में अलग अलग जगह तेज दर्द और जकड़न महसूस होने लगता है। आपको बता दें कि इस वायरस के दो प्रकार हैं, जिसमें पहला क्लेड वन है जिसे कांगो बेसिन कहा जाता है और दूसरा क्लेड टू जिसे पश्चिमी अफ्रीकी क्लेड कहा जाता है। बता दें कि यह वायरस जानवरों से इंसानों में और इंसानों में एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलता है, जिसके बाद यह वायरस संक्रमित इंसान के शरीर में दो से चार हफ्तों के लिए रहता है। अब आगे बात करें इस वायरस के लक्षण की, तो प्राप्त जानकारी के मुताबिक monkeypox के लक्षण जल्दी नहीं दिखते हैं। यदि कोई व्यक्ति monkeypox संक्रमित होता है तो एक से दो हफ्ते के बाद इसके लक्षण दिखते हैं। बता दें कि monkeypox के लक्षण दो चरणों में देखने को मिलते हैं, जिसमें प्रारंभिक चरण में संक्रमित व्यक्ति को बुखार, सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द और थकान जैसी समस्या महसूस होती है, जबकि दूसरे चरण में संक्रमित व्यक्ति के शरीर में दाने और छाले निकल आते हैं। और बता दें कि ये दाने चेहरे, हाथ, पैर और शरीर के अन्य हिस्सों पर होते हैं, जिसमें पहले छाले में तरल पदार्थ भरे होते हैं और बाद में सूख कर पपड़ी नुमा बन जाते हैं। वहीं बता दें कि शारीरिक परेशानी को यह दौर आमतौर पर दो से चार हफ्ते तक चलता है, जबकि world Health Organization के मुताबिक monkeypox के कारण व्यक्ति को निमोनिया, उल्टी, खाना निगलने की कठिनाई और नज़र में कमजोरी समेत कुछ अन्य परेशानियां हो सकती हैं। बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का कहना है कि यदि एचआईवी वाले लोगों में monkeypox डिटेक्ट होता है तो यह बीमारी उनके लिए बेहद जोखिम का विषय बन सकता है। इन सबके बाद अब आखिर में बात करें इस वायरस से बचाव के विषय में, तो अगर किसी व्यक्ति में monkeypox के लक्षण दिखाई दें तो उसे तुरंत डॉक्टर के पास भेजें। वहीं अगर संक्रमित व्यक्ति आपके परिवार से है तो उस व्यक्ति के संपर्क में आने से परहेज करें और अन्य लोगों से संक्रमित व्यक्ति को अलग रखें। इसके अलावा संक्रमित व्यक्ति सहित घर के अन्य लोगों को जरूरी रूप से मास्क पहनने का निर्देश दें और साथ ही संक्रमित व्यक्ति के कपड़े, बिस्तर और अन्य सामान को अलग रखें। आपको बता दें कि monkeypox एक गंभीर लेकिन नियंत्रित करने योग्य रोग है, जिसके बारे में जागरूकता और सतर्कता की आवश्यकता है। यदि समय पर इसका पता लगाया जाए और उचित सावधानियां बरती जाए तो इस वायरस से बचाव संभव है, जिसका मतलब है कि अगर हम सभी सरकार और स्वास्थ्य संगठनों द्वारा जारी दिशा निर्देश का पालन करते हैं तो हम अपने और अपने परिवार को इस संक्रमण से सुरक्षित रख सकते हैं।